सबी दोस्तों का वैलकम एक नई वीडियो में तो दोस्तों आज चलते हैं फिर एक नर्सरी पे और दोस्तों जैसा कि आपको पता है हमारी नर्सरी पे आपको न्यू न्यू वीडियो मिलती रहती है तो आज आपको नर्सरी पे लेके चलते हैं तो वहां पे आपको कुछ प्लांट दिखाएंगे, कि आप कौन-कौन से इस समय प्लांट ले सकते हैं, तो प्लांट भी आपको बहुत अच्छे rate के दिखाएंगे, जो आप बाई कर सकते हैं, और दोस्तो अगर आप अपमारे चैनल पे पहली वारा हैं, तो इसे आप करें, बेल आड़काण आ ऐन कीजिए, नर्सरी की निव नियो वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाएगी, और आप देख सकते हैं मेरे अपने टेरस गारडन पे है, तो मेरे टेरस गारडन पे देखिए, फ्लावर दोस्तों यह देखिए, ये दोस्तो गुलाब का पौदा है और पीछे देख सकते हैं मुर्गा जो फ्लावर होता है वो है तो आज आपको नरसरी की सेर कराएंगे आप नरसरी की देखेंगे कि नरसरी पे कौन-कौन से फ्लावर है तो चलते हैं नरसरी पे और चैनल को सस्क्राइब और एक लाइक जरूर कीजिए आप स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो तो दोस्तो फाइनल हम आगे हैं नरसरी पे और देखिए खुबसूरत फ्लावर तो अभी आपको यह के करके बहुत सारे आपको फ्लावर दिखाएंगे कई प्लावर दिखाएंगे तो नरसरी का नाम हम बता दे रहे हैं यह है लच्छमी नरसरी और अब हम सुरू करते हैं अपने प्लावर उसे तो पहले नमबर हमने ये plant उठाया है merigold का तो देख सकते हैं इस पहुत अच्छी flouring हो रही है तो इसका price 20 रुपे है आप 20 रुपे ले जाके ये plant लगा सकते हैं दोस्तो देख सकते हैं बहुत अच्छे से flouring हो रही है और दोस्तो वीडियो के एक like भी कर दे तो दोस्तो पिटूनिया नर्सरी पे जैसे ही सर्दियों का टाइम आता है तो पिटूनिया आने शुरू हो जाते हैं नर्सरी पे ये दोस्तो प्लांट बहुत ही कम प्राइज में आपको मिल जाता छोटे से पॉली बेग में इसका प्राइज आप 20 रुपे ले सकते हैं इसमे आप देख सकते हैं और भी यहाँ पर कलर हैं तो आप अपने मन पसंद कलर ले जा सकते हैं और इसको 10 इंच के गमले में लगाए तो बहुत अच्छे से फ्लाबरिंग करेगा और मार्स से अप्रेल तक यह प्लांट आपके गार्डन में ऐसे ही बना रहेगा फूल देते तो दोस्तो नैश्ट प्लांट है हमारा सिलोसिया तो देख सकते हैं यह प्लांट भी हमको कई कलरों में मिल जाता है तो आप देख सकते हैं इस पे बहुत अच्छे से फ्लाबरिंग हो रही है और यह छोटे से पॉली बेग में लगा हुआ है जो आप देख सकते हैं ब्लैक कलर है रेड भी कलर इसमें मिल जाएगा आपको तो आप अपने मन पसंद कलर ले सकते हैं यह प्लांट का कोई ज्यादा प्राइज नहीं 20 रुपे तो दोस्तों मेरे चैनल की आपको वीडियो कैसी लग रही है ऐसी वीडियो और देखने के लिए अभी सस्क्राइब करें और बेल आइकन ओन करें तो अब यहां के ओनर से बात करते हैं लोटी फॉन नंबर लच्मी नर्सरी संजीब के नाम से संजीब के संजीब क्वार कॉंटेक्ट नंबर बता अपना मुबाइल नंबर बोल तो अठासी क्यावन पिचान में 3350 तो दोस्तों यह है इस नर्सरी के ओ और तो यह केमरे को देखके थोड़ा हिचकी चाह रहे थे तो दोस्तों कोई नहीं पहली बार केमरे के सामने कोई आता तो नहीं सही से एड्रेस बता पाता है तो मैं आपको बता दे रहा हूं कि यह लच्मी नर्सरी है और कॉंटेक्ट नंबर मैं अभी स्क्रीन पर दे दे लोकेशन आप वहां से चेक कर सकते हैं कि आपके घर से कितनी दूर यह नर्सरी है तो अब हम चलते अपने नेश्ट प्लांट के तरफ ताकि हमें देखने को मिले कौन-कौन से और नए प्लांट इस नर्सरी पर हैं तो दोस्तों नेश्ट प्लांट है हमारा कोलियस तो बहुत ही अच्छे लग रहे हैं देख सकते हैं तो कोलियस दोस्तों आपको 20 रुपे प्राइज में मिल जाता है छोटे से पौली बेग में लगा हुआ है दोस्तों इस प्लांट को अगर आप नर्सरी से बाई करके अपने घर ले जाते हैं तो इसे फुल सनलाइट में नही नहीं तो इसके जो पत्तों पे जो इसका शेड बना हुआ है जो कलर आप देख रहे हैं ये तो ये कलर आपको फिर ऐसा नहीं मिलेगा आपका जो प्लांट देख सकते कितना खुबसूरत लग रहा है तो ये ग्रीन नेट के नीचे है इसको धूप छनके मिल रही तो आप अ दोस्तों प्लांट बहुत ही सस्ता है मुझे बहुत अच्छा मैं इसमें से दो प्लांट ले जाने वाला हूँ तो दोस्तों आप भी अपने नरसरी के आसपास पता कीजिए नहीं तो मेरी वीडियो देखके आप इस नरसरी पे आ सकते हैं और आगे की वीडियो के लिए चै या हमारी वीडियो दिखा सकते हैं आप इसका स्क्रीन सोट लेके और देख सकते हैं ये प्लांट आपको नरसरी पे 20 रुपे मिलेगा अब देख सकते हैं छोटे से पॉली बेक में लगा कितने अच्छे से फ्लाबरिक कर रहा है तो दोस्तों यही कुछ बाते आपको याद रखनी होती है कि आप प्लांट कैसे ग्रो करें तो नेश्ट वीडियो में जरूर इनकी केर बताऊँगा कैसे इनकी केर करनी है तो अभी मैं आपको इन प्लांट के रेट दिखा रहा हूँ और कौन-कौन से प्लांट इस समय आपको मिल जाएंगे तो देख सकते हैं 20 रुपे आपको मिल जाएगा तो दोस्तों अपने मन पसंद कलर आप इसमें ले सकते हैं छोटे से पॉली बेग में है देख सकते हैं और दोस्तों अगर इसको हम 5 इंच के गमले में लगाते हैं तो ये बहुत ही घना प्लांट हो जाता है इसकी हम कटिंग भी लगा सकते हैं तो दोस्तों बस इसको फूल दिन की सनलाइट हमें देनी है अगर इस प्लान को हम फुल दिन की सनलाइट देते तो बहुत अच्छे से ग्रो होता है इसे पानी की बहुत कम ज़रूरत होती है अगर आप इसे ओवर वाटरिंग करते तो आपका प्लान बहुत ही जल्दी खराब हो जाएगा तो इस बात का आपको ख्याल रखना है इसको प देखिए इन्होंने कुछ कोलियस की कटिंग लगा रखी है गमलों में तो यह प्लांट दोस्तों कोलियस का आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं तो चलते हैं अपने नेश्ट प्लांट के तरफ तो दोस्तों इस नर्सरी पर आपको अगर वेजी टेवल्स पसंद है तो आप यहां से ले सकते हैं देख सकते हैं यह बैंगन के पौदे हैं तो छोटे से पौली बेग में लगे हुए हैं यह गमले देख सकते हैं इन्हें पर फ्रूटिंग भी अच्छी खासी हो रही है द आपको 20 रुपे मिल जाते हैं तो ये देख सकते हैं फ्रूटिंग लगे हुआ प्लांट आप 20 रुपे ले जा सकते हैं ये चोटे से पॉली बेग में लगा हुआ है अच्छे से इसकी ग्रोथ हो रही है तो आप देख सकते हैं 20 रुपे प्लांट आपको ले जा सकते हैं अप इसभी आप जा सकते हैं जोकि सौ रुपे हैं तो दोस्तों इनको भी ले जा सकते हैं और अपने घर के अंदर की जो हवा और लता होती है आप इस प्लांट को भी कर सकते हैं चलते अपने नेस्ट प्लांट के तरफ रहार तो धोस्तों नेस्ट प्लांट है हमारा जर्वेरा यह दोस्तों देखिंए कितना खुपसूरत फ्लावर आया है और यह प्लांट आपको 6 इंच के गमले में 100 रुपीज का मिल जाता तो दोस्तो हमने आपको बहुत सारे प्लांट दिखाए आपको वीडियो कैसी लगी एक लाइक करें और हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजिए तो ये खुबसूरत सा गमला है देख सकते हैं इस पर जरूरा के दो फ्लावर आए हुए हैं तो दोस्तो इन फूलों की तरह आप भी खिल खिलाते रहिए हसते रहिए फिर जल्दी मिलते हैं आपको एक नेश्ट वीडियो में तब तक अपने ख्याल रखिए और हर संडे को हमारी वीडियो आती है इसका इंपजार करें फिर मिलते हैं आपको एक नेश्ट वीडियो में तब तक अपने पोदो का भी ख्याल रखिए